जय हिंद दोस्तों। दोस्तों मैं फौजी Sohan Chaudhary S S physical academy के इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा Standing broud Jump, खड़े खड़े jump लगाना, इसी को बोलते हैं Standing broud Jump. तो दोस्तों अभी आपको पता होना चाहिए या नहीं तो मैं आपको बता देता हूँ, अभी ये खासकर वीडियो मैं उनके लिए बना रहा हूँ जिन्होंने अभी forest guard राजस्थान की एक वैकेंसी आई थी, जिनके अंदर physical के अलग अलग इवेंट है, जिसके अंदर यह इवेंट भी शामिल है जिसका नाम है Standing broud Jump, यानी कि खड़े खड़े jump लगाना। ये खाली उनके काम का भी नहीं है कि जिन्होंने forest guard के हैं, ये इसके कई फायदे होते हैं। अगर आप खड़े खड़े Standing broud Jump लगाना अगर आप सीख जाओगे, इसका क्या, इससे आपका जो वैसे लंबा jump लगाते हैं उसमें भी आपको इसका फायदा मिलेगा। तो आज को अभी करते हैं शुरुआत इसकी broud Jump की। तो broud Jump forest guard के मैं उन सभी स्टूडेंट को बताना चाहूँगा, आप इस प्रकार की तैयारी आप घर पे भी कर सकते हो। तो इसमें आपको कई प्रकार की बातों का ध्यान में रखना पड़ेगा, नहीं तो क्या है इसमें क्या एडी ठुकने के ज़्यादा चांस रहते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना, जितना आप रनिंग करते हो, शरीर को आप किस प्रकार से वार्म अप करते हो, वार्म अप करने का सबसे बेस्ट तरीका एक ही होता है, आप रनिंग लगाओ। रनिंग आप जितनी दो किलोमीटर पाँच किलोमीटर जितनी लगा रहे हो, वैसे forest guard के अंदर लड़कियों की अट्ठारह किलोमीटर पैदल चाल मांग रखी है, जिसका भी टाइम है इंक्लूड है। तो इसमें क्या, जब आपका आप physical कर लेते हो, जितने आप जो पैदल चाल बताई है वो कर लो, या फिर आपको जितनी रनिंग करनी है दो किलोमीटर चार किलोमीटर, वो रनिंग करने के बाद में आपको क्या करना है, इस प्रकार से एक छोटा सा अपना ग्राउंड तैयार करना है। इसके अंदर आपको क्या क्या करना है, थोड़ा अपना इस प्रकार का पाउडर ले आओ। पाउडर से आपको क्या करना है, इस प्रकार से मार्किंग करनी है। जब फर्स्ट टाइम मार्किंग कर दी, उसके बाद में आपको आपसे जितना मान लो broud Jump मांग रखा है, यानी कि आपको कितने मीटर jump लगाना है, तो मैं उन लड़क उन स्टूडेंटों को बताना चाहूँगा जिस जिनका अभी forest guard के अंदर broud Jump लेने का एक सौ बोले तो एक मीटर एक पॉइंट पैंतीस मीटर मांग रखा है, तो आपको क्या करना है, घबराने की जरूरत नहीं है। वैसे देखो लड़कियों से एकदम एक इकट्ठा इतना broud Jump है वो नहीं लगा पाती, तो आपको क्या करना है, इस प्रकार से आपने एक फीता ले लो। फीता लेने के बाद में आपको क्या करना है, जैसे कि अभी मैंने यहाँ पे मार्किंग कर रखी है, ये मार्किंग करी है मैंने, आप खुद देख सकते हो। देखो इस मार्किंग के अंदर हमने क्या किया है, हमने एक मीटर से स्टार्ट किया है, एक मीटर है, उसके बाद में एक सौ दस है, फिर एक सौ बीस है, फिर एक सौ तीस है, फिर एक सौ चालीस है, यानी कि ये क्या हो गया, सेंटीमीटर हो गया। हाँ सॉरी सेंटीमीटर नहीं, यह कुल मिला के बैठता है साढ़े चार फीट, यानी कि चार फुट पाँच इंच से थोड़ा सा एक्स्ट्रा। तो आपको क्या करना है, ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है। इस प्रकार से आप मार्किंग कर लो, लेकिन आपको ध्यान में ये रखना, जहाँ पर आप jump लगाते हो उस एरिया को बिल्कुल खोद के रेत है वो बिल्कुल ऐसे पोली रेत होनी चाहिए। आप फावड़े की मदद से खोद सकते हो, गेती बेलचा की मदद से। इस प्रकार से अपना एक छोटा सा ग्राउंड तैयार करो, मार्किंग करो। उसके बाद में आपको क्या करना है, jump कैसे लगाना है वो, वो बताऊंगा मैं अभी आपको। सबसे पहले आपने रनिंग कर ली, रनिंग करने के बाद में क्या, जब आपका शरीर पूरा वार्म अप हो जाता है, वार्म अप होने के बाद में आपको क्या करना है, सेम इस प्रकार से आना है, शरीर को बिल्कुल ढीला रखना है, ढीला यानी बोले तो एकदम रिलैक्स हो जाना है। रिलैक्स होने के बाद में आपको क्या करना है, दोनों पैरों को ऐसे मिलाना है। अभी कई क्या करते हैं, एक यह jump लगाते हैं, ऐसे jump लगाओगे आपका jump बिल्कुल भी नहीं आएगा। तो इसमें आपको क्या करना है, पैरों को सबसे पहले जैसे आपकी बॉडी के हिसाब से अपने पैरों को इस प्रकार से आप रखो। रखने के बाद में आपको क्या करना है, कई क्या करते हैं, फर्स्ट में jump लगा देते हैं। फर्स्ट में भी अगर आप jump लगाओगे, आपका jump आप जितना चाह रहे हो उतना jump आपका नहीं आएगा। तो आपको क्या करना है, दोनों पैरों को इस प्रकार से कर लिया। करने के बाद में आपको इस प्रकार से करना है, जैसे एक दो और लास्ट में तीसरे के अंदर पूरी बॉडी को उठाना है और क्या करना है, एक साथ टेकनी एड्डी। अभी कई करते क्या करते हैं, मैं भी यहाँ पर देखता रहता हूँ ग्राउंड में, जैसे लड़के jump लगा रहे हैं, jump लगा दिया, एक पैर क्या है उनका आगे निकल जाता है, दूसरा रह जाता है पीछे। तो इसमें क्या है, अगला पैर तो आपने बहुत बढ़िया लगा दिया, लेकिन पिछला आधा फीट छह इंची या पाँच इंची चार इंची पीछे रह गया, तो आपका माप कहाँ से होगा, जहाँ से आप फर्स्ट में टच हुए हो उधर से ही आपका माप माना जाएगा। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले अपनी आदत ये सुधारनी है, मेरे को एडी से कूदना है, दोनों पैरों को एक साथ पटकना है। दूसरी बात, इसके अंदर आपको बिल्कुल ऐसे ढीला नहीं पड़ना है। अगर आप ढीले कूदोगे तो आपका क्या है, एडी में चोट लग जाएगी, मौत आ जाएगी, घुटने में लग जाएगी। जब आपका शरीर पूरा वार्म अप होता है, वार्म अप होने के बाद में देखो आपको क्या करना है, एक है ना, दो और एक, इस प्रकार से तीन, यह कूदना है। अभी आप इसमें खुद देख सकते हो, इसमें क्या है, दोनों एडी क्या आई है, बराबर आई है। तो इसमें अगर आप आपने jump भी बढ़िया लगाया, लेकिन क्या है आपकी दोनों एडी क्या है एक साथ नहीं टिक रही, तो इसकी आप है ना धीरे धीरे से तैयारी करो। आपको जरूरी नहीं है कि आप एक दिन में आप दो मीटर कूदो, ढाई मीटर कूदो, आपको इसमें कूदने की जरूरत नहीं है। आप फर्स्ट क्लास इस प्रकार से तीन या चार मार्किंग कर लो। मार्किंग करने के बाद में आपको क्या करना है, धीरे धीरे jump को बढ़ाना है। एक दिन में यह नहीं कि दस jump कर लिए, बीस jump कर लिए, इतना नहीं करना है। अगर आप इतना करोगे आपका पैर ठुक जाएगा, मौत आ जाएगी, फालतू में कंडम हो जाओगे। तो दोस्तों आपको फिर मैं लास्ट में वीडियो को बड़ा नहीं करते हुए आपको इतना ही बताना चाहूँगा, broud Jump है कोई बड़ी वो नहीं है, जिसके अंदर की आप broud Jump नहीं ले सकते। आपको सिर्फ ध्यान इतना रखना है, फर्स्ट क्लास एक मार्किंग करो। मार्किंग करने के बाद में जहाँ पर आपको कूदना है या जितना आपका jump मांग रखा है, फर्स्ट लाइन उधर मार लो, उसके बाद में इधर से आप शुरू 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 कर दो। जैसे तीन तीन इंची के आप तीन लाइन मार लिया, चार लाइन लगा दी। उसके बाद में क्या करना आपको, फर्स्ट में एक एक को क्रॉस कर दिया, फिर करोगे आप दूसरा। आप अगर स्टेप बाय स्टेप करोगे, आपका jump जो broud Jump है आपका हंड्रेड परसेंट आ जाएगा। और आप अपना जो forest guard का ये एक इवेंट है, कोई इतना बड़ा इवेंट नहीं है, लेकिन फिर भी गवर्नमेंट ने दिया तो कुछ सोच समझ के दिया होगा। ये इसके अंदर आप आसानी से सफलता हासिल कर सकते हो। तो वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों ज़रूर करें। अगले वीडियो के अंदर आपका भाई फिर आपके सामने एक छोटा सा छोटी सी जानकारी लेके फिर आऊँगा। तब तक के लिए सभी को जय हिंद।